तो इसे कहते हैं Pinwheel Samosa. कैसे बनाना है ये तो आपको वीडियो देखना पड़ेगा। देखने के लिए क्या करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है और साथ ही साथ वीडियो को एक बार पॉज करें और सब्सक्राइब का बटन याद से दबा दीजिए। सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, स्वागत है आप सभी का D T W S blogs पर। तो जैसे कि आज किचन में खड़े हैं तो कुछ दिमाग में खुराफात चल रही है, तो जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। समोसे तो हम सब अमूमन खाते ही रहते हैं, बनाते भी हैं, खाते हैं और खिलाते भी हैं। तो आज हम कुछ नए स्टाइल से समोसे को इन्वेंट करेंगे। तो जो बनाने जा रहे हैं वो है Pinwheel Samosa. कैसे बनाएंगे ये देखने के लिए आपको क्या करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो चलिए आपको सबसे पहले इंग्रेडिएंट बता देती हूँ। Pinwheel Samosa बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आलू, जो कि हमने उबाल के ठंडे कर लिए हैं। हमें चाहिए मैदा, हमें चाहिए हरा धनिया और हमें चाहिए कुछ बेसिक मसाले। समोसे का समोसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें समोसे का डो तैयार करना है। इसकी रेसिपी मैं पहले भी दे चुकी हूँ, उसी तरीके से बनाना है। तो चलिए मैं डो तैयार कर लेती हूँ, फिर आपसे मुलाकात करती हूँ। तो ये समोसे का डो हमने तैयार कर लिया है। तो इसको आप कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए हम छोड़ देते हैं। इस बीच हम अपनी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग के लिए हमें आलूओं को कद्दूकस करना है, फोड़ना नहीं है, कद्दूकस करना है। ये आलूओं को कद्दूकस कर लेते, फिर आपसे मुलाकात करते जब मसाले डालेंगे। तो ये तेल गरम होने हमने रख दिया है। साथ ही साथ हमने आलू जो कद्दूकस किए थे इसके लिए हमने इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया, डालेंगे चाट मसाला, थोड़ी सी डालेंगे ये कुटी हुई सौंफ मोटी, और डालेंगे बेसिक मसाले। डालते हैं पिंच हल्दी, रेड चिली पाउडर, डालेंगे Coriander Powder. अजवाइन हमने आटे में ही यूज़ कर ली है तो अब इसमें ज़रूरत नहीं है। डो में हमने मसाले तो सारे मिक्स कर लिए, लेकिन अभी इसमें एक इंग्रेडिएंट जाना बाकी है जो कि है कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर डालेंगे हम इसके अंदर अंदाजे से, आप चाहें जितना ले रहे हैं उस इस उस हिसाब से ही कॉर्नफ्लावर डालिएगा। मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। दो चम्मच डाल के मैं इसको अच्छे से इसमें मिक्स करूँगी। को रेस्ट करते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, हमारी स्टफिंग भी तैयार हो चुकी है। तो चलिए करते हैं अब इसकी बनाने की तैयारी। हम इस तरह से एक लोई ले लेंगे इसको मैदे से हम डस्ट करेंगे और इसको हम बेलेंगे। पतली रोटी हम बना सकते हैं उतनी पतली रोटी हम इसकी बनाएंगे। तो चलिए रोटी बनाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। ये देखिए पतली रोटी हमने बना ली है, बहुत पतली बनाई है, आप देख सकते हैं इसकी। ये देखिए इतनी पतली बनाई है मैंने, इसी हिसाब से रखेंगे। अब हम अपनी स्टफिंग को लेते हैं और इसके ऊपर फैलाते हैं। इवनली हमें पूरी स्टफिंग को स्प्रेड करना है इसके ऊपर, just like bread and butter. देखिए स्टफिंग तो हमने लगा दी सारी। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि ये समोसा कैसा है, अभी तो पिक्चर बाकी है। अब हमें क्या करना है, अब चाकू की सहायता से हमें इसे कट करना है। जैसे पिज्जा कट करते हैं, पिज्जा के स्लाइसेस निकालते हैं, उसी तरीके से हमें इसे कट करना है। देखते जाइए किस तरह से कट करना है हम। छोटा छोटा पिज्जा स्लाइस। आप लोग इसे एज ए पार्टी snacks भी यूज कर सकते हैं। जब घर में ज़्यादा मेहमान आ जाएं या आप किटी पार्टी कर रहे हैं तब भी आप इसे बना सकते हैं। ये सबके मन को भाने वाली रेसिपी बनेगी आपके। तो चलिए करते हैं, अब आपको बताते हैं कैसे रोल करना है। रोल हमें कुछ इस तरह से करना है। ये देखिए ये हमारा एक व्हील निकल आया कुछ इस तरीके से। तो चलिए बाकी सारे व्हील निकालते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए सारे पिनव्हील हमने तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं कितने सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए अब इसे ऑयल में डालते हैं। हमें इसको बिल्कुल धीमी आंच पे फ्राई करना है, गोल्डन जैसे समोसों का कलर होता है। तो देखिए Pinwheel Samosa हमारे रेडी हो चुके हैं। ऑयल के अंदर कितने अच्छे लग रहे हैं, कलर कितना अच्छा आया हुआ है। तो चलिए ऑयल से बाहर निकालते हैं और करते हैं प्लेटिंग। लेकिन उससे पहले अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आई हो तो शेयर भी कर लें, लाइक का बटन तो आप दबा ही देंगे, कमेंट भी कर दीजिएगा अगर आप ट्राई कर रहे हैं रेसिपी आपको अच्छी लग रही है, क्या अच्छा लग रहा है ये ज़रूर बताइएगा। तो ये हमने पेपर के ऊपर रख लिए हैं जिससे एक्स्ट्रा ऑयल ये सोख लेगी। और साथ ही साथ हम डालते हैं इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला जो खाने की स्वाद को और बढ़ा देता है। चलिए करते हैं इसी के साथ प्लेटिंग।
तो इसे कहते हैं Pinwheel Samosa. आइए दिखाती हूँ कैसा होता है। स्वाद की टेस्टिंग तो हम करके ही दिखाएंगे आपको। ये देखिए, आप फोड़ेंगे तो कुछ इस तरह से निकलेगा इसके अंदर स्टफिंग जो आपने लगाई थी। सच्ची कहूँ तो शब्द नहीं है। आप बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। बताइएगा जरूर स्वाद कैसा लगा। बाकी तब तक अपने घर में सेफ रहें, स्वस्थ रहें। Bye bye.
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without you, without you. I never.